हलो फ्रेंड्स वेलकम टू मोर ग्रियेटिव दोस्तो आज 27 सितंबर दिन सुक्रवार है वह हिंदी मेना कुमार और क्रशनपक्त की दस्मी है तो चलिए सुरू करते हैं आज की बड़ी खबरे यदि आपको खबरे पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा और आप हमें प्रदेश के किस जीले से देख रहे हैं कमेंट बाकस में जरू बताइएगा दोस्तो यदि आप चेनल पर नए हैं तो चेनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकान पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको सिक्रता से मिले आप हमारे फेस्बुक और इस्ट्राग्र प्रदानमंतरी किसान सम्मानिदी योजना को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है नवरात्री के दवरान देश के करीब 9 करोड गरीब किसानों को प्रदानमंतरी किसान सम्मानिदी योजना के तहत 2,000 रुपए मिलेंगे सरकार ने इसके लिए तारिकी गोशना कर दी है प्रदानमंतरी मोधी जारी करेंगे अर्थात 28 किस्त के पैसे 5 अक्टूबर को आएंगे इसी बीच यह भी कहा गया है कि पैसा पराप्त करना चाहते हैं तो आप प्रदानमंतरी कर वा लें यदि आप ऐसा करने में असमर्थ हैं तो अपने नज़दी की कामन सर्विस सेंट बड़ी खबर है इन सबी लाडली बेहनों को 4.500 रुपए में मिल रहा है रसोई गयस सिलेंडर का लाप वहीं 1.29 लाडली बेहनों के खाते में अगली किस्त की रासी अक्टूबर में आएगी इसके तहत फिर से 1.500 रुपए खाते में भेज़े जाएंगे इसके अलावा 5. 4.500 लाडली बेहनों को 4.500 रुपए में गयस रिफिल कराने का भी लाब मिलेगा राज सरकार दवारा 24.000 लाग से अधिक लाडली बेहनों को 4.500 रुपए में रसोई गयस का सिलेंडर उपलप्त कराये जा रहा है योजना के मताबिक 2024 तक 2.57.56 गयस सिलेंडर के लिए 632.16. गोला लाग रुपए का अनुदान लाडली बेहनों के खातों में जमा करा दिया गया है यह सारी जानकारी नागरिक खात्यमंत्री गोविन सी राजपुत ने दी है दोस्तो मत प्रदेश ने रजदिया इतियास एक करोड के पार पहुँच गई है बीजेपी की सदस्त संख्या देश सहीत प्रदेश में बीजेपी सदस्ता अभ्यान चला रही है इसी के तहत मत प्रदेश भारती जनता पार्टी ने प्रदेश में एक करोड से जादा सदस् दिया है प्रदेश अध्यक्ष विडि सर्मा के नेत्रत में इस अभुद्पूर कार में उनकी पूरी टीम ने न धूब देखी न बारिश न रात देखी न दिन जिसका परिणाम यह हुआ कि 24 दिन में एक करोड सदस्यों का आखड़ा पार हो गया जो बीजेपी के लिए गुस्ता जाहिर किया है उन्होंने पूलिस को सक्त हिदायत दिये की नसे के कारोबार में पकड़े गए लोगों को उल्टा लटका दिया जाए इसी के साथ उन्होंने सहर में कम कपड़े पहन कर गुमने वाली यूती का भी उधारन देते भी कहा कि मा अहिल्या की नगरी इ दिगरने नहीं देंगे कल्यास विजवरगी जी ने कहा कि इंदोर की संस्कृति को कोई खराब करने की कोशिस करेगा तो उसे हर हाल में रोका जाएगा इसी के साथ उन्होंने बच्चियों के साथ होने वाले दुराचार की घटनाओं पर भी चिंता व्यक्त की ताकि इंद मतप्रदेश अब तेजी से इसके अन्य प्रसादनों को भी लागू कर रहा है जिससे यहां एजूकेशन क्वालिटी में बहुत सुदार हो चुका है इसके परणाम सरूप विद्यारतियों का सरवांगिन विकास भी हो रहा है वही नए अध्यादेश लागू होने से सभी उच्छन संस्तानों में एक समान क्रेडिट परनाली हो जाएगी यह जानकारी उच्छा मंदरी इंदर सी परमार जी ने दी है दोस्तो मतप्रदेश के सलकनपूर मंदिर परिसर में बेचे जा रहे हैं लड़ू की सुद्दता की गारेंटी नहीं है इन से आती है अजीब मह जो सर्दालों के लिए बहुत ही खतरनाक है तिरूपती बालाजी मंदिर में लड़ू में जानवरों की चर्वी मिलाने का मामला लगातार तूल पकड़ रहा है इसी बीच अब मतप्रदेश के सिहोर जिले में मौझूद सलकनपूर देवी धाम में मिलने वाले लड़ूं क की गुणमत्ता पर भी सवाल खड़े हो गए हैं यह सवाल खुद सलकनपूर ट्रस्ट समिती के द्वारा उठाये गए हैं समिती की वोर से कहा गया है कि सलकनपूर मंदिर प्रागण में बेचे जा रहे लड़ूं से अजीब सी महकाती है भक्तों से निवेदन है कि वे मंद चीट आवेदन देकर कलेक्टर साब को बताया कि सलकनपूर मंदिर परिसर में मंदिर का लोगो लगाकर सोसायता समूद्वारा प्रसाद की रूप में बेचे जा रहे लड़ूं की सुद्धुता की कोई गारंटी नहीं है लड़ूं में किस तरह की सामगरी का उप्योग कि जा रहा है इसका भी कोई प्रमार नहीं है वहीं दर्सनार्थियों ने कई बार इन लड़ों की शिकायद भी ट्रस्ट से की है जिसमें बताया गया है कि लड़ों से अजीब सी महेक आती है वहीं अब मंदिर समीतिने लड़ों बेशने वालों से कहा कि किसी भी बहारी संस्ता द्वारा मंदिर प्रांगण में मंदिर का मोनो लगा कर लड़ों बेशना प्रतिबंदित है एसे में इसे ततकाल बंद किया जाए क्योंकि यह मंदिर की प्रतिष्ठा से जुड़ा हुआ मामला है दोस्तो प्रदेश सहीत उज्जेन में चल रहा है स्वच्टा परखवाडा जो प्रधान मंतरी के जन्म दिवस से सुरू होकर दो अक्टूबर तक चलेगा स्वच्टा ही सेवा अभियान के तहट उज्जेन जिले में स्वच्टा संबंदी गतिविदिया निरंतर रूप से जारी है गुरुवार को उज्जेन कलेक्टर निरज कुमार सीह के निरेशन में जिले के सभी सास की कार्याले में सगन साप सफाई का अभ्यान चलाया गया इसमें अधिकारियों तथा कर्मचारियों ने सुबह साथ बज़े से अपने अपने कारियाले में एकत्र होकर सफाई में भाग लिया और अपने कारियाले की पूरी सफाई की वहीं उज्जियन कमिशनर गुपता जी ने जाडू से भवन परिशन की सफाई की जबकि कलेक्टर साहब ने प्रसासनिक संकुल भवन के वाटर सपलाई के मेन होल चेंबर को खुलवा कर उसकी इस्थिती देखी और वे स्वयम चेंबर में उतरे और अच्छे से साफ सफाई क इस प्रकार यह बहुत अच्छा काम है और यह एक स्वच्था के प्रतिसंदेश है जो सभी पर लागू होता है अर्थात इस स्वच्था पकवाणे में सभी को अपने आसपास की साफ सपाई करनी चाहिए या है वह सरकारी कर्मचारी हो या फिर आमनागरिक दोस्तो स्रीयन की रगबे में तीन साल में हुई है प्रदेश में दोगुना ब्रदी इसको लेकर मुख्यमंत्री मुहनियादव ने किसानों को दिये बदाई मत्रदेश में स्रीयन के उतपादन और उप्योग को प्रसायद करने के लिए अभूतपूर प्रयास किये जा रहे हैं वर्ष 2020-21 में जहां इसका रगबा 67,000 हेक्टेर था अब यह बढ़कर 1,35,000 हेक्टेर हो गया है इसके चलते मुख्यमंत्री ने अन्न उतपादक किसानो को प्रुषायद करने के लिए उन्हें बढ़ाय दिया, वहीं यट्यासिक फैसला लेते वीए रानी दुरगावत्ती स्रीयन प्रुषान योजना को भी लागू करने का फैसला किया है, वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि मत्परदेश में स्रीयन के विश्दार के लिए निरंत प्रदेश को मिलेट्स राज गोशित करना सरकार का मुख्योद देश है। प्रदेश के खरगोन, खंडवा, बढ़वानी, चिनदवाडा, बैतुल, राजगर और गुना जीले में जुआर की खेती होती है। पैंसनरों के लिए भी इसी इसाब से महेंगाई बत्ता दिया जाएगा। सभी भागों में वेतन बत्ते के लिए बजट में करमचारियों के महेंगाई बत्ते और पैंसनर की महेंगाई राहत के लिए 56 प्रतिसत के इसाब से प्रावधान रख लिया गया है। हाला कि अभी करमचारियों को 46 फिजडी की दर से महेंगाई बत्ता दिया जा रहा है जबकि केंद्र सरकार ने इसे बढ़ा कर केंद्री करमचारियों के लिए 50 पतिसत महेंगाई बत्ता कर चुकी है। जो करमचारियों के लिए त्यवभारे सीजन में बड़ा तोफ़ा होगा इस प्रकार से जानकारियां थी तो मिलते हैं सर अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय मत प्रदेश